ऐसे नींद भी तुमारी भजन हो जाएगी, शमाद ही हो जाएगी, वैसे तो हर समय शावधान, पर शोते समय ऐसे सावधान होना चाहिए, जैसे मृत्तिव की शमय योगी जन अपने शारे इंद्रियों को शमेट लेते हैं, नहीं शो गए तो उसमें हमें टेंसन नहीं लेना या अभी नींद नहीं आई, साड़े दस मुझ गए, क्यारा मुझ गए, ये नहीं, जब आप सईया पे शेहन करते हैं, उस शमें अशावधानी हुई तो बिकार चाह जाएगा ध्यान रखना जिनोंने एक ब्रत ले रखा है, श्री क्रिष्न भजन, श्यमा श्यम श्यम, ऐसे नीन भी तुमारी भजन हो जाएगी, श्यमाध हो जाएगे एक ब्रत की चर्चा कर रहे हैं भी समझे अंतिम समय कौनशा ब्रत कृष्णब्रताह अखंड भजन आप कुछ भी जीवन में हो जाए अपने प्रभु का नाम नहीं छूटने देंगे कुछ भी हो जाए कमर कशो सामर्थ है आप में प्रभु ने आपको अध्यात्मिक शक्ति से युक्त मनुष्य शरीर दिया है ये शाधन धाम मोक्ष कर द्वारा पाई नजे परलोक्ष महरा है मिला ही है इसलिए ये जो बाते बनाते लो आमसे भजन नहीं भजन में मन नहीं लगता ऐसा वैसा या भोगों में सुख मानकर सने संबंदियों में सुख मानकर ऐसा बोल रहे हो आप में पूरी शामर्थ है भगवत प्राप्ति करने के लिए चाहे जो जहां भी जन्मा हो मनुष्य शरीर पूर्ण भगवत प्राप्ति के लिए युक्त है, उसमें कोई कमी नहीं है, शब में भगवार ने उग्यान शक्ति दी है, वो ग्यान शक्ति भोगों के कारण आपकी ढक गई है, आपने अपने अध्यात्म शक्ति को जागरत न करके भोगों में रत होने के कारण, वो शुषुप्त पड़ी है, आप शुप्त शक् नीच कर्म करने वाले भी जब भगवान की सरण में होकर भजन किये तो महत्मा बन गए तो थी ना उनमें उर जा सकती आप अपनी शुप्त शक्ती को जागरत कीजिए क्या कृष्ण ब्रताहा आप एक ब्रत लीजिए क्या कि मैं निरंतर श्री कृष्ण का भजन करूंगा ये निरंतर श्रब्द बहुत प्यारा है ये जो कुछ माला जब करके छूट देने वाली बात है ये तो बिशई पुरिशों को भजन में लगाने के लिए है लेकिन भगवत आनंद में डूबने के लिए आवागमन श्य मुक्त होकर प्रेम धाम में वास करने के लिए निरंतर शब्द का प्रियोग है ब्रंदावन बसके इतनों बड़ो शयान जुगल चरन के भजन भी निमिशन निमिश कहते पलक जपकने को निमिशन दीजय जान कृष्ण मनुश्मरन तो निरंतर श्री कृष्ण का इश्मरन करो अब शावधानी की बात करें रात्रवुच कृष् बहुत महिमा साली बाते भिश्म जी बर्णन कर रहे हैं रात में सोते समय बहुत सावधान हो जाना चाहिए उपाशक को वैसे तो हर समय सावधान पर सोते समय ऐसे सावधान होना चाहिए जैसे मृत्यू की समय योगी जन अपने सारे इंद्रियों को शमेट लेते हैं और अ में कोई फर्क नहीं पड़ता पता नहीं आख खुले कि ना खुले कितने ऐसे हैं कि सोते ही रह गए आप बेहोशी की हालत में जा रहे हैं नींद में जा रहे हैं तो एक समय रखो कि आप अपनी शया पर इतने शमय ही जाएंगे हमने देखा है शादुकों का एक समय होता है कि 10 बजए हमें लेट जाना है सोना नहीं है लेट जाना है और लेटे हुए भगवत चिंतन करना अब जब सो गए तो सो गए नहीं सो गए तो उसमें हमें टेंसन नहीं लेना या अभी नींद नहीं आई, साड़े दस बुज गए, ग्यारा बुज गए, ये नहीं, आखमुदी, मंत्राकार ब्रत्ती, तो बिना नींद की गोली के सो जाओगे, ये है ऐसा, भजन में मन लगाओ, सो जाओगे, जिनको नींद नाती हो, उनके लिए सही दवा है, आप नीं नींद में जो इंद्रियों को पुष्टता मिलती है, वो होता है संसार का बिश्मरण, नींद में खास बात क्या होती है, कि संसार का चिंतन छूट जाता है, फिर वो मस्त हो जाता है, उसमें जो उर्जा शक्ति जागरत होती, संसार के चिंतन से उर्जा शक्ति नस्त होती, तो 4 घंटे 5 घंटे संसार के चिंतन से रहित पड़ा रहा सुशुक्ती में तो उसे उर्जा शक्ती फिर आगे और अगर 4-5 घंटे आप प्रभू के चिंतन में रहे तो संसार के चंतन छूटा आनंदि सिंधु का चिंतन हुआ तो यह नहीं होगा कि आज रात्तरी शोया नही तो बहुत टेंसन है परिशानी, ऐसा नहीं होगा, ये बहुत सावधानी के बाद, प्राया इस सावधानी में नहीं रहा जाता, बच्पन शिक्र सद्गुरुदे भगवान ने यही शिक्षा दी थी, गुरु कृपा से ऐसे उपदेश मिले थे, शोते समय कोई वारता नहीं, कोई अन्य चिंता नहीं, चुपचाप अपने मन को हटा कर के वल इस्ट में करो, कब लींद आ जाती इसकी चिंता मत करो, इस्टाकार ब्रती करके ही सोना चाहिए, तो आगे जो लिर्खा है पुनरुत्थिता ये, जब उठो तव ऐसी ब्रती, त आपने तो इतना तक देखा है, कि जैसे आधा पद में होश रहा, और निद्रा गए, तो जब चेतना आई, तो उसी पंक्ति से, जहां से होश गयब हुआ था, उसी पंक्ति से जागरण प्रारम हुआ, ऐसा ही, जब आपरेशन के समय ब्योश किया गया था, तो उन्हें से क होश आया था, तो वही पद चल रहा था, बेहोशी में वो पद अपना अधिकार किये हुए था, ऐसे नीद भी तुमारी भजन हो जाएगी, शमाद ही हो जाएगी, यदि आप सोते समय प्रभू का चिंतन करेंगे, बहुत इस सावधानी की बात है, यदि इस जन्म में परम भजन, हमें ये नहीं देखना कि उपांसु ओ मानसी को इसमें कितने गुना, हमें गुना बुना नहीं देखना, हमें अपने प्रभू को बोलना नहीं, भजन में मन नहीं लग रहा पदगार हैं, जोर जोर से चिला रहे हैं, नाम किर्तन करें, हमें अपने प्रभू से जु कह दी तो फिर आगे कुछ कहना नहीं चाहिए पर खास बात इसी ले कहा जाता है कि आप समझ जाओ रात्र उच्छ जब कोई भी ब्रह्मचारी कोई भी उपासक कोई भी बैरागी त्यागी महत्मा शोते शमय शावधान हो गया तो उसकी रात्री बहुत गलत जाएगी खास जब आप सहिया पे शहन करते उस शमय शावधानी हुई तो भिकार चा जायेगा ध्याण रखना आपका चिंतन गलत हो जाएगा आपकी चेश्टा गलत हो जाएगी जागरत में न शही तो शपने में आप शावधान उस्ष में जरूर रहिए और उतना ही विश्राम कीजिए जितना आवश्यक हो बेर्थ में कर्वटे मत बदलिए ये उपाशक का सुरूप नहीं होता रोगी है तो बात अलग है बोड़े असाध्य रोगों से नहीं तो ऐसी दिन चर्या नहीं होनी चाहिए साड़े तीन अभी आदा घंटा तो है ये सादक का नहीं होता उचित समय जो मानू चार घंटा विश्राम का तो अब ये नेंद का विज़ाय आओ या ना हो हम तुमारे लिए पुस पे भिशा के नहीं बैठेंगे कि आजाओ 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 नहीं आई तो अब ये नहीं आप इतने समय नहीं आई थे अप चार वजे उठेने समय कैसे नहीं ये फेका उसमें बिचार नहीं कि पहले फेको और सहिया से नीचे उतरो भूमी को प्रणाम करो आगे बाद नहीं वो फिर आपको ऐसा होता है दस मिनट में तो कोई बात नहीं वो पार कर दे गए घंटा रात्रव चे कृष्णम पुनरुथिताए ये नियम लीजिए सोते शमय आप बिलकुल मृत्यु दर्शा की स्थिति लाइए जैसे मरने वाला नहीं उता शब जगे शिम्मन हटा कर प्रणा और सची है पता नहीं आग खुले की ना खुले ये बड़ा धोखे का जीवन है य ऐसे हजारों लोग शोए और शोते ही रहे गए हमको दोखे में नहीं रहना सुबह जग जाएंगे तो फिर भजन करेंगे लेकिन हम बिलकुल तैयारी में तो जब यह था कि किड्नी कभी फिल नहीं हो सकती तो हमें ग्यान तो था नहीं इसा उस समय तो रात्री में जब सयन प्रतिकूलता और अविवस्था और दुख यह भगवत प्राप्ति का प्रधान शाधन है अविवस्था प्रतिकूलता और दुख यह अभ्यास उसी से जब साम के सयन करते तो पहले ब्रंदावन को प्रणाम करके और ऐसे भावना में प्रिया प्रियां कहते हैं कि जैसे भी आपके हैं अगर सरीर छूट जाता है रात्री में तो आप दोखा ना करना आप बुला ल इसलता ओ एकदम केवल भगवद आश्रित तो रात्रवुच कृष्णम पुनरुथित आए यह बहुत पकड़ने वाली बात है रात्री के समय कोई और चिंतन न बनने पावे देख़ो आप यहां उस समय खास करके विशे चिंतन बनता है ध्यान रखना दिन भर लड़ते र पसाने की चिस्टा करेंगी कोई क्रिया या पूरु में कोई क्रिया या कोई द्रश्य या कोई बात ओगर कहीं मुबाइल से मित्रता है और बगल में रखा है तो भूल जाओ रात्रवुच कृष्णम पुनरुथित आजे जब तक नीन नहीं आती तब तक फिर वो ऐसी साम मागरी डाल देगा बरबाद हो जाओगे साधक मानलो हमारी प्रार्थना मानलो हमानते हैं कि आज के समय में यंत्र का बहुत बड़ा प्रभाव है अब यंत्र का प्रभाव देख लिए चाती पर मोबाइल होगा यहीं है यहीं धड़कन के साथ गंटी वजे और कुछ रहा अईसा भगवाल का खेल रचा है और इसमें सबसे खतरनाक बात है कि आप जो चाहो देख सकते हो जहां चाहो जहाओ बिश्व की पूरी की पूरी बात पूरा विश्वात्मा है यह विश्वात्मा सुरूप है सर्च करो देख अब अगर साधक शावधान नहीं है तो समाज में तो ऐसे कट गया एकांत में जब सयन के समय गया उसमय मन आपको फसाने की चेस्टा प्रार्थना है अगर आपके पास मोबाइल हो तो एक उसका समय रखो अगर आपको ऐसा लगता है कि कोई परिश्थिती आ जाए हम स्विच आफ कि हैं तो एक और मोड मोड कहते हैं आपको कुछ चिंतन नहीं करना सबसे उठते ही यदि आपके अभ्यास में आ गया तो ऐसा ही होगा नहीं तो आपको पहले सद्गुर्द्य भगवान का प्रणाम नमस्कार और कुछ भक्तों का और फिर नाम जब भले पांच मिनट ही करो अपने आराध्य दियों का शुमिर थिर अपनी दिन चर्या करो ते कृष्न देहा प्रवशन्ति कृष्ण माज्यम्यता मंत्र हुतं हुता शे औहार वह सिरी व करशन्दहा कर सिरी कृष्ण मैं हो जाते हैं जैसे मंत्र पढकर हवन किया हूँ अग्नि मैं हो जाता है ऐसे ही ये दियाम निरंटर प्रभू के चरणारविंदकास रे लेकर उनका भजन करोगे और रात को पवित्र रखो, दिन तो सबाज में कटे रहा आपका एकांथ पवित्र होना चाहिए ज़रूर इस बात पर ध्यान दीजिए आपका एकांथ पवित्र होना चाहिए मन को डराये, ऐसे कोई आचरण मत कीजिए, नहीं तो क्या होगा ये सब ऐसे ही लगेगा, फिर वो आनन्द नहीं, जब तक भगवदा आनन्द नहीं, निज सुख बिनमन होई की थीरा, अगर आपको हिरदय में भगवदा आनन्द नहीं मिला ना, तो ये सब बाते बाते किव रह जाएंगे, होंगे बुरे आचरण ही, आचरण आपके बुरे ही होंगे, देख लेना, इसलिए सावधान, सुबह उठते समय, ये आप नित्य अभ्यास कीजिए, शब्ष पहले चेतना आने पर गुरुदेव भगवान को प्रणाम करे, मेरा जीवन उनके आदेश्य ही, उनके आराध्यदेव में लगेगा, हमारे आराध्यदेव नहीं, अभी तो हमें ये देखना है कि गुरुदेव के आराध्यदेव वही देंगे हमें, प्रिया प्रितम, तब हमारे हरदय में अपना पन होगा, गुरुदेव की कृपा के बिना ये आराध्यदेव रीजिने वाले नहीं है चाहे जितना तुम बना के साधन करो ना पाई ना पाई है बिनश्वामी या के लिए वो श्री कृष्ण श्वरूप हो जाता है जो दुखोंशे भीतों कर नरक से बचने के लिए संसार रुपिश शमुद्र शे बचने के के लिए भैंकर विकारों की ज्वाला से बचने के लिए जिनका आश्रे ले लेता है तो सब बच जाता है ऐसे श्री कृष्ण को नमस्कार करता हूं प्राण कांतार पाथेयं संसार उच्छेद भेशजं दुखशोक परित्राणं हरी रित्यक्षर द्वयं हरी ये दुवक्षर दुर्गंपच में संकट के शमान प्राणों के लिए राह खर्चिके समान अर्थात संसार की राह में चलते हुए भी आपको कभी दुख नहीं भोगना पड़ेगा यदि आप हरी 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 एशा उच्छारण करोगे संसार रूपी रोग से छुटकारा दिनाने के लिए महा उशदी के तुल्य ये हरी समस्त दुख शोकों से उद्धार करने के लिए ये हरी मैं वानी रूपी पुष्प शेय से श्री कृष्ण का पूजन किया भिश्म जी मेरे परंप्रितम श्री कृष्ण मैं मन से आपको वरण किया हुआ हूँ ये वानी रूपी पुष्प आपके चरणों में शमर्पित करता हूँ अब मेरा अंतिम शमय है मेरी बुद्धी अत्तक कुवारी रही है किशी का वरण नहीं किया अब इसे श्री कार कर लो भीष्ण जी अपनी बुद्धी रूपी कुवारी को श्री कृष्ण रूपी वर के चरणों में समर्पित करते हैं और जोर शे उच्चारण किया नमहा श्री कृष्णाय बानी बन प्राण छोड़ दे ये महाभागोत की अंतिम गती बड़े बड़े योगी पुरुष्ण जिनका यतन करके अंतिम शमय इसमरण करना चाहते हैं समस्त महात्माओं ने देखा उन स्री कृष्ण को देखते देखते भीष्ण जी ने अपने जीवन का परंफल प्राप्त किया अर्थात उनको देखते देखते प्राण छुट गए भीष्ण जी का बोलना बंध हो गया वहां बैठे हुए बड़े-बड़े महारशियों के आँखों में आशु आ गए और सबने गदगद कंठ से भीष्ण जी की भूरी-भूरी प्रशन शाकी सबने भीष्ण जी की बड़ी शरहना की की ऐशी दशा अंतिम शमय में भगवान जिसके शामने हो और भगवान की स्तुति करते हुए पधारे पुर्शोत्तम प्रभूश्री कृष्ण जी मन्द मुश्कुराते हुए अर्थात भीष्ण को अपने परमानुद का दान करते वापश आ गए ये हैं प्रभूश्री कृष्ण जब कोई इनकी महिमा को इनके चरणारविंद से जानता है तभी वो एक कह पाता है कि वास्तिविक मैं नहीं जान पाया यही जानता है जो यह जानता है कि मैं जान गया वो जान नहीं पाया और जो जानता है वो यही जान पाया कि मैं जान नहीं पाया इतने बड़े-बड़े महारशी, इतने बड़े, जो ये जानता है कि मैं जानता हूँ, तो अभी वो जान नहीं पाया, और जो ये कहता है कि उनकी कृपा से जाना पर पार नहीं पाया, मैं जान नहीं पाया, वही असली में उनको जानता है, क्योंकि अपार और अगादम हिमा माइन प्रभु श्री कृष्न की तो प्रभुश्वयम करे कि मेरे जो जन्म कर्म है वो दिब्य है ऐसा जो मानता है वो त्यक्तवादेहं पुनर्जन्मो नैती मामेती स्वर्जुन हे अर्जुन वो शरीर छोड़कर फिर पुना शरीर को धारण नहीं करता अर्था तो मेरे को प्राप्त हो जाता है